Hello everyone! अभी हमने previous वीडियो में जो कि हमने कल ही अपलोड किया इस चैनल पे उस पे हमने जो है research क्या होता है? Famous researchers और educationists ने जो research की परिभाशा दी है, definition दी है उसे हमने आप लोगों के साथ discuss किया था और हमने research के क्या characteristics होते हैं हमने उसकी भी बात की थी तो चलिए आज की class में let's get started जिसमें हम objectives of research के बारे में बात करने जा रहे हैं तो जी हाँ हम जो है objectives of research के बारे में बात करने जा रहे हैं तो देखिए बहुत ही interesting सा होता है ये objectives को कई सारे type में हमने बाटा हुआ है, देखिए पहला है theoretical objective, दूसरा है factual objective और तीसरा है practical objective देखिए, जब हमारे research के objectives सा अलग अलग होते हैं तो हमारा जो focus होता है जो हमारा purpose होता है research का या जो हमारे research के questions होते हैं वो भी कुछ इस तरीके से formulate होते हैं कि theoretical अगर objective है तो हमारा purpose है new theory को formulate करना या new truth को establish करना factual objective है तो हमारा purpose है new facts को explore करना अगर practical objective है तो हमारा purpose होता है जो knowledge existing है उसे application मिलाना, उसे practice मिलाना, उसे action मिलाना तो चलिए अब हम इन सारे जो हमारे objectives हैं इन सब को थोड़े detail में समझते हैं जो theoretical objective है जैसे मैंने आपको कहा कि new theory लेके आनी है इसमें new theory लेके आनी है ज्यादा तर situation में इसमें scientific method या जो हमने बात करी थी ने कल के वीडियो में कि जो हमारा एक procedure होता है problem को encounter करना hypothesis करना ये सब उसमें जो है सारे steps involved होते हैं और जो theoretical objective होता है इसका purpose हमारा रहता है कि हम क्या करें हम क्या करें generalize कर पाएं अपनी finding को और क्या कर पाएं prediction कर पाएं उस theory या उस knowledge के basis पे आगे होने वाले events को दूसरा आता है हमारा factual objective तो जैसा कि इसके नाम में ही term में ही है इसमें क्या करना होता है facts को explore करना होता है तो descriptive kind of research ये जादा होते हैं अब हम बात करते हैं practical objective तो जिसमें हमें किसी immediate problem का solution find out करना होता है हमारे applied research action research ये सब से major chunk of questions जो है इस पे से पूछा जाता है अगर आपको एक एक term जो अभी हम discuss करने वाले हैं वो clear हो गया तो आपके मान के चलिए कि आपके जो है तिन चार questions जो इस पे आते हैं वह आप बिल्कुल सही बना के आएंगे देखिए जो types of research में हम बात करें वह पहला आया basic research देख गया है कि बिल्कुल basic research है मतलब इस research के बिना आपकी understanding आपकी knowledge बिल्कुल अधूरी है तो इसे किस तरीके से design किया गया है कि जो हमारी organized body of scientific knowledge है ना वो expand हो पाए उसमें जो है addition हो पाए किस चीज़ का addition हो पाए addition of new knowledge addition of new knowledge यह इसका purpose रहता है new truth को explore करना और उसे establish करना यह इसका purpose रहता है किसका purpose रहता है basic research का ठीक है ना हाँ इसका purpose होता है knowledge को enhance करना लेकिन इसकी immediate practical value है इससे इसका कोई concern नहीं है अब हम बात करते हैं applied research तो देखिए applied research का जो biggest goal है ना जो soul motive है ना वो क्या है कि क्या करना है ऐसे चीजों को मतलब ऐसा research carry out करना जो immediate solution provide करे practical problem के लिए ठीक है ना practical problem exist जो कर रही है उसका हमें immediate solution find out हो इस टैप के research को हम बोलते है applied research तो चलिए अब यह जो हमारे types of research है ना इससे थोड़ा और detail में समझते हैं देखिए कई सारे types के research हैं अगर हम objectives of research के basis पर बात करें तो fundamental research है और action research है fundamental research जैसे कि हमने basic research की बात करी थी कि हमें क्या करना है knowledge को enhance करना है और action research में क्या होता है जो हमारे पास immediate हमारे आस पास जो immediate practical problem है ना उसके तह में जाना उसके practical solutions को find out करना तो जब हमारा यह research रहता है objective रहता है research का तो हमारा होता है action research ठीक है वह से चीजे समझ में आ गई होंगी action research में जैसे knowledge की किसी बचे को English के learning में difficulty है grammar नहीं समझ में आ रहा है या class में behavior different है ठीक है तो आपने knowledge कोई या irregular है ठीक है अगर हमें इस step के problem का एक फटा फट से solution निकालना हूँ अगर मैं educational field से लेके आ हूँ तो हमारा research की step का होगा action research थोड़ सा और detail में समझते हैं अगर हमारा approach different हो तो क्या इसके basis पे हमारे research का definition या type different हो सकता है बिलकुल होता है देखिए अगर longitudinal research है cross sectional research है यह सब क्या है longitudinal research में क्या होता है over a long period of time और जो हमारा cross sectional होता है वो क्या होता है हमें एक particular माली जीये की academic year में ही माली जीये longitudinal की बात करूँ तो मुझे यह देखना है कि भई जो बच्चा अभी 6th class में है उसका learning style कैसे time के साथ change होता जा रहा है या माली जीये maths के या science के किसी concept की समझ उसके जब वो 6th class में है तब कैसा है और जब वो 12th class में गया तब कैसा हुआ तो देख सकते हैं आप 6 साल के gap पर आप एक student या case के साथ study कर रहे हो जब इतनी ज़्यादा time taking चीज़े होती है तो हम बोलते है longitudinal research ठीक है लेकिन वही cross-sectional research क्या होता है कि आप एक particular academic year में ठीक है ना माली जी कि अभी जो year चल रहा है माली जी आपने 24 बच्चे में किसी स्कूल में आप 6 के बच्चे 7 के बच्चे इस तरीके से 12 तक के बच्चे को लिया अपने sample का part बनाया class के इसरें तक अगर 60-60 है तो माली जी आपने उन में से 30-30 ले लिया हर grade में से और उनके उपर आपने research आपना कुछ आपने जो tools है वो administer किये तो आपको पता चल जाएगा भई कि इन different grades में बच्चों की understanding कैसी है तो आपने एक साल के अंदर 6 classes के बच्चों को study कर लिया तो यह क्या होता है cross-sectional जबकि longitudinal में क्या था एक बच्चा है और आप हर साल उसके उपर study कर रहे हो तो 6 साल का time ले रहा है तो देखा research का अगर approach different हो तो हम research का terminology change हो आती है नाम उसका बदल रहा है तो आपना कुछ examples देख लीजिए historical case study यह सारे हमारे longitudinal में आते हैं और experimental survey यह सारे हमारे किस में आते हैं cross-sectional में देखिए precision के basis पर देखिए experimental research होता है non-experimental तो देखिए यह जो non-experimental है जो कि social sciences and education setting में use होता है social sciences में जो experimental होता है हमारे कौन से फिल्ड्स है जैसे physical sciences है ना physical sciences के फिल्ड हो गया जैसे physics हो गया chemistry हो गया engineering हो गया medical sciences हो गये है अब आप देखिए इसमें precision के कितनी ज़्यादा जरूत होती है आपको कोई medicine बनानी है माली जीए तो उसकी preciseness उसकी accuracy उसका dose बलकि मिलिग्राम में नैन important हो जाती है तो जब precision deciding चीज होती है तो हम research को हमने दो category में डिवाइड किया है non experimental हो गये experimental में क्या है आप कई सारे variables को control कर सकते हो आपके पास एक बिल्कुल strict setting होती है आप factors जो है हमारे pressure temperature pH इन सबको आपको regulate कर सकते हो control कर सकते हो लेकिन हम non experimental में search करते हैं तो कई सारे ऐसे confounding intervening variables होते हैं जिने control कर पाना थोरसा difficult रहता है तो यह होता है social sciences educational setting और और भी psychological setups में स्टाफ के research होते हैं ठीक है ना हमार आप देख सकते हैं कि experimental research में precision बहुत important role play करता है जिबकि non experimental में ऐसा ही है nature of finding के basis में चले से classify कर लेते हैं अगर explanatory research है तो भाई explain हो रही है ना और theories के बारे में ज्यादा information मिल रही है theory develop कर रहे हम new हमें truth मिल रहा है तो यह हमारे किस टाइब का research में आ रहा है अगर देखें तो जी हां तो यह हमारा किस में आ रहा था theoretical objective में और findings इसकी explanatory है descriptive में क्या होता है यह facts के साथ concerned होता है हमारे findings describe कर रहे हैं नएने facts को हमारे के लिए highlight करते हैं जो इस टाइक की findings आती है तो descriptive research कहते हैं आपके कई हों के मुझसे सना होगा कि हमारे research का जो type है वो descriptive research है यानि वहां पर facts को क्या किया जा रहा है explore किया जा रहा है अब आप देख सकते हैं कि और भी बहुत सारे टाइप है basic research जिसे हम fundamental research कहते हैं ठीक है ना तो इसमें हमें original और unique investigation की जरुत होती है knowledge की advancement होती है देखे बहुत important है basic research में original word लगा है unique word लगा है यानि आपको new truth को find out करना है new truth new knowledge applied research के बात करें तो इसे applied क्या है utilization पे focus करता है यूटिलाइज करो knowledge जो आ गई है उसे utilize करो developmental research क्या कहता है अब उसे development में लगाओ utilize कर रहे हो सबसे पहले knowledge discover हुई truth आया उसे apply करो फिर उसके basis पे materials बनाओ devices बनाओ systems बनाओ technology बनाओ ठीक है ना तो इस तरीके से research चलता है बाकी और भी classification से आप देख सकते है borderline researches वगरा science के field में use होती है explanatory जब आपको new knowledge discover करना हो या theory develop करना हो empirical का मतलब है evidence based जो कि सारे हमारे experimental researches आते हैं इसमें और ad hoc research जो हम कुछ time के लिए inquiry carry out करते हैं ठीक है यह सारे जो हमारे types है आरे शर्मा की book है वहां से ली गई है और आप इस book को भी पर सकते हैं और इसके साथ साथ इस video में तो मैंने पूरे तरीके से सारे topics को cover कर ही लिया है अब सबसे fundamental सबसे important experimental and non experimental experimental में मैंने जैसे बात करी experimental research में हम जो भी हमारे variables होते हैं temperature, pressure, volume, mass यह सारे चीज़ों को हम क्या कर लेते हैं अपने control setting में experiment करते हैं, precision होना, accurate होना यह जो है experimental research की विशेशता होती है और क्योंकि accurate और precise होते हैं तो generalization के लिए use किया जा सकते हैं, predictions किया जा सकते हैं और future के लिए इनके बहुती vast implications होते हैं थोड़ा समय आपको और explain कर दूँ कि होता क्या है, देखिए basic research ने हमें knowledge दी, apply research ने हमें utilize करना बताया उस knowledge को मालीच हमारे पास concept आ गया, pressure is equal to force per unit area यह हमारे पास एक unique, new finding suppose आ गई, तो अब हमें इसे क्या करना है, utilize करना है, फिर development करना है, तो development research का पार्ट बनेगा तो जैसे कि ships बना लिए इस concept पे, ठीक है न, या और भी जो concepts होते हैं, तो बहुत सारे concepts हमारे, यह जो हमारी finding है, basic research ह हमने बनाना सीखा, तो यह सारी, सारे टाइप के researchers एक दूसरे को compliment करते हैं, knowledge को enhance करते हैं, और इन सबको एक totality में पढ़ने की जरुवत है, तो फिर as a researcher, यह जो एक research aptitude है, acumen है, यह बहुत एक totality में जब develop होगा, तो आपकी समझ, आपका explanation, आपकी analysis और आपके findings, बहुत ही एक sequence में निकलेंगे, और research जो है, एक बहुत ही enjoyable process भी हो सकता है, non-experimental research की बात करें, तो non-experimental study जो है, इसका जो primary focus रहता है, कि जो भी natural conditions prevailing हैं, उसे change ना करें, और उसी condition में आपके क्या behavior हैं, क्या आपके किस टाइप से आप जो है, respond करते हैं, उसी situation में, natural setting में जब experiment किया जाता है, जैसे case study, ठीक है ना, और भी historical investigations, surveys, ठीक है, तो यह सारे जब इस टाइप के experiment किया जाते हैं, इन्हें हम बोलते हैं, non-experimental, अजब सारे factors को control किया जाता है, तो experimental, जब हम सारे prevailing conditions के अंदर काम करते हैं, research carry out करते हैं, तो non- experimental, हमारा इसमें precision की कोई जरोध नहीं होती, जब कि experimental research में precision accuracy की बहुत जाधा उस पे focus रहता है, तो यह हमारे इसमें जो है ना, फर्दर आप देख सकते हैं, मैं stable को explain करती हूँ, जो कि आपको जितना भी हमने पढ़ा है, उसे एक तरीके से क्या कर देगा, summarize, और यह आपके करके, देखिए, अभी इसी time, आप इस table को अगर समझ लेंगे, तो आपको type of research समझ में आ जाएगा, उसके objectives आप कभी नहीं भूलेंगे, और वो किस type का function करता है, वो research, किस type से useful है, वो हमें पता चल जाएगा, सबसे पहले हम बात करते है, experimental type of research की, और फिर हम बात करेंगे, non-experimental type, देखिए, आपको बहुत सारी जानकारी पहले से पता है, experimental में precision, accuracy, important है, non-experimental में हमारा purpose रहता है, हम context को समझें, हम prevailing factors के influence को समझें, तो हमें precision, accuracy से ज़्यादा importance रहता है, उस context की understanding, exploration, तो चल लिए के करके समझते हैं, basic analytic action, देखिए, basic का मतलब है, आप सबको याद होगा, basic research, fundamental research, उसका क्या काम रहता है, original and unique knowledge को find out करना, यानि, आप देख सकते हैं, कि research objective कैसा होगा, theoretical, क्योंकि theory develop करनी है, principles बनाने है, laws बनाने है, function क्या होगा, explanatory, किसी situation को explain करना चाहिए, काफी detail में, analytic, analysis based, factual होगा, factual इसका objective है, facts develop करने हैं, और function क्या है, describe करेगा, descriptive nature का होगा, research, action, जैसे मैंने आपको कहा, action, basic के बाद क्या होना चाहिए, जो knowledge आई तुम्हारी, उसे apply भी तो करना चाहिए, उसे materials भी तो develop होने चाहिए, तो इसका objective क्या होगा, practical, जो भी immediate problem है, उसका practical solution देना, तो ये हमारा function क्या करता है, practice, practice में लेके आता है, research के findings को, non-experimental को देखिए, तो applied क्या होता है, basic के बाद हमने applied पढ़ा था, कि जो हमारे पास existing research है, उनके जो भी findings है, उसे apply करना, तो ये जो है हमारे theoretical, explanatory function है, historical, factual है, fact-based होता है, descriptive है, action, practical होता है, और practice में से use किया जा सकता है, तो आपने देखा कि हमने इतने सारे types के researches को यहाँ पर आपके साथ discuss किया, इसमें से कम से कम चार से 10 मात सामान के चलिए, कि आपके net होने वाले exam में, बिल्कुल cover होंगे, आपके इस preparation की journey में हम लोग आपके साथ हैं, आप लोगों के साथ update ली, जो है, doubts के साथ, आपके लिए एक new videos के साथ बिल्कुल आपके सामने आएंगे, तब तक के लिए आप लोग अपनी तयारी को और मजबूती और आप इसे और अपनी गती प्रदान करें, ठीक है, thank you so much.